बिग बॉस 17 की कंटेस्टेंट्स के लिस्ट में मुनवर फारुखी का नाम भी शामिल है। टीवी और फिल्म जगत से आये स्टार्स के बीच कॉमेडियन ने भी अपने लिए जगे बनाई। बिग बॉस 17 के घर में मुनवर फारुखी दर्शकों को एंटेटेन भी कर रहे हैं और शो में बराबर स्पोटलाइट में बने हुए हैं। अब कॉमेडियन ने अपनी परसनल लाइफ को लेकर बात की है। मुनवर अपनी प्रोफेशनल लाइफ के लिए जाने जाते हैं। उनकी परसनल लाइफ पहली बार तब पबलिक में सामने आई थी जब उन्होंने OTT रियल्टी शो लॉक अप में हिस्सा लिया था। तब उन्होंने अपनी टूटी हुई शादी के बारे में बात की थी। और अब बिग बोस 17 के घर में मुनवर फारुखी ने अपने बेटे और एकस वाइफ को लेकर बात की है। कॉमेडियन ने नील भट से अपने बेटे के बारे में बात की और बेहत इमोशनल हो गए मुनवर ने एपिसोड में खुलासा किया कि उनकी एक्स वाइफ ने दूसरी शादी कर ली है और अब वे शादी शुदा है वही मुनवर ने अपने बेटे के बारे में बताते हुए कहा कि अब बच्चे की कस्टडी उनके पास है पिछले कई महीनों से वो उनके साथ रह रहे हैं और उससे इतना जुड़ गए हैं कि अब बिग बॉस हाउस में उसकी याद सता रही है वहीं बता दें आपको कि मुनवर फारूखी ने अपने एक पुराने इंट्रिव्यू में एक्स वाइफ को लेकर बात की थी उन्होंने कहाता है कि वो अब एक्स वाइफ के साथ टच में नहीं हैं और सिर्फ बेटे के खर्च को लेकर बात चीत करते हैं